नमस्कार, स्वागत है आप सभी का हमारे चैनल divya Astro में। आज के अपने इस वीडियो में मैं आपको राई दामोदर की कहानी सुनाती हूँ। दो माँ बेटियां थी। बेटी का नाम राई था। वह राई बहुत ही सुंदर और सुशील थी। अपनी माँ के हर काम में हाथ बटाती थी। वह भगवान कृष्ण की भी परम भक्त थी। भगवान कृष्ण की बहुत ही भक्ति करती थी। एक बार भगवान कृष्ण उसकी परीक्षा लेने हेतु डांसरिया बेचने वाले बनकर आए और आवाज देने लगे। तो राई अपनी माँ से बोली, मुझे भी डांसरिया चाहिए। माँ बोली, मैं पैसे कहाँ से लाऊं? अच्छा ऐसा कर, बाजरी घर में पड़ी है तो वो ले जाकर दे दे और तेरे डांसरिया ले आ। फिर जब वो राई बाजरी लेकर गई तो बाजरी के भगवान ने फूंक मारी। फूंक मारी तो फूस उड़ के राई की आंख में गिर गई। राई जोर जोर से रोने लगी तो भगवान वहां से अंतर्ध्यान हो गए। थोड़ी देर में भगवान वेद का रूप धरकर वापस वहां आए और आवाज देने लगे। तब राई की माँ बाहर आई और बोली, वेद जी, मेरी बेटी की आंख में फूस गिर गया है, उसे निकाल दो। भगवान बोले, अगर मैं फूस निकालूं तो आपकी बेटी का विवाह मेरे साथ करना पड़ेगा। तो राई की माँ तैयार हो गई, क्योंकि उसे वैसे भी अपनी बेटी का विवाह तो करना ही था। सगाई कर दी। उसके बाद कार्तिक शुक्ल ग्यारस के दिन उनका विवाह भी निश्चित हो गया। अब माँ सोचने लगी कि विवाह भी निश्चित हो गया, अब मैं अपनी बेटी को दूंगी क्या? तो वह सोनार की दुकान पर गई, जाकर बोली कि मेरी राई के लिए आप लौंग और बिछिया गढ़ दो। तब सोनार बोला, मुझे समय नहीं है, मैं तो कृष्ण भगवान के गहने गढ़ रहा हूँ। फिर वह हलवाई की गई, बनिए के गई, जहां भी गई उसको यही जवाब मिला कि अभी हमें समय नहीं है, हम भगवान कृष्ण का काम कर रहे हैं। फिर माँ तो अपने घर आ गई। अब वह क्या करे? जब वह घर आई तो देखा उसकी झोपड़ी तो महल में बदल गई। आनंद ही आनंद हो गया। ठाठ से विवाह की तैयारियां होने लगी। भगवान बारात ले आए। माँ ने खूब ठाठ से राई का विवाह किया भगवान कृष्ण के साथ। भगवान राई को लेकर द्वारका गए तो राई के महल में ही रहने लगे। दूसरी रानियां चिढ़ने लगी। सावन में राई पीहर गई। भगवान ने सोचा राई के तीज भेजो। सात जरी के बेस और पांच सोने के गुट्टे रखे। दो हंसों को बुलाया और बोले, सीधे राई के पीहर जाना, कहीं मत रुकना। राधा रुक्मण को पता चला तो उन्होंने हंसों को अपने महल में बुला के कहा, थोड़े मोती चुग लो। हंस आ गए और मोती चुगने लगे। राधा रुक्मण ने सारा सामान निकाल कर उसमें फटे पुराने कपड़े और पांच कांटे बांध दिए और पोटली हंसों को दे दी। हंस सामान लेके राई के पास गए। राई खुशी से नाचने लगी कि भाई भगवान कृष्ण ने मेरे लिए तीज पर सामान भेजा है। जैसे ही पोटली खोली तो पांचों अंगुलियों में पांचों कांटे चुभ गए। राई बहुत दुखी हुई। फिर सावन खत्म हो गया तो भगवान लेने आई। राई भगवान से बोली, भगवान आए तो राई दूर दूर जाए। भगवान ने सोचा कोई बात नहीं। राई फिर भी नहीं बोले। इतने पर भी राई भगवान को अपने महल में ही जिमाती, भोजन में दही जरूर देती।
एक दिन भगवान बिल्ली बन के दही खा गए। अब राई दही कहाँ से रखे? भगवान गुजरी बनकर दही बेचने आ गए। राई नीचे जाकर बोले, थोड़ा दही दे दो। गुजरी रूपी भगवान बोले, राई तुम उदास क्यों हो? हमने सुना आप भगवान से नाराज है। राई बोली, तुझे क्या मतलब, तू जा। तो गुजरी रूपी भगवान बोले, हम सहेली जैसी है तो मन की बात कहो, मैं किसी को भी नहीं कहूंगी। तब राई ने सारी बात कह दी। सुनते ही भगवान को अचुंबा हुआ और वे असली रूप में आ गए और बोले, ये कैसे हुआ? मैंने तो जरी के बेस और सोने के पचेटे भेजे। भगवान ने हंसों को बुलाकर पूछा, तुम कहीं रुके तो नहीं? हंस बोले, राधा रुक्मण के महल में रुके थे और तो हम कहीं नहीं रुके, वहां पर हमने मोती चुगे। भगवान ने राधा रुक्मण को बुलाया और पूछा कि भाई आपने ऐसा क्यों किया? तो वो बोली, आप हमारे महल में नहीं पधारे इसलिए हमने ऐसा किया। भगवान बोले, आप हमको प्रेम से बुलाते तो हम जरूर आते। फिर भगवान बोले, कार्तिक का महीना मैं राई को दूंगा, पांच दिन पंच तीर्थिया राधा रुक्मण को व ग्यारह सत्यभामा को दूंगा। भगवान ने सबको मान दिया। हे भगवान, राधा रुक्मण राई को मान दिया, वैसा सबको देना। करती को पूरी कर जो, पूरी का प्राण छोड़ जो, भूल चूक माफ कर जो। जय हो राई दामोदर भगवान की जय हो।